हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ सिंद में पीने के साफ पानी की फरहमी का मौमिला अदालत लग गई वजीर आला कमिशनर कराची और साबिक सिट्य नाजिम मुस्तुफा कमाल हाजर शाह साब आप तयारी करके आएं हैं सहाफी का सवाल अल्ला करम करेगा मौराद अलीशा का जवाब अलजीदिया सील मिल्स रेफरेंस नवाज शरीफ के बैंक अकाउंस की ट्रांसिक्शन का मज़ीद रिकॉर्ड एथिसाब अदालत में पेश साबिक वजीर आजम को एक हफ़ते का इस्तस्ता हासिल है इस अगासा के गवा मलक तयव का बैं रिकॉर्ड नवाज शरीफ का नवाज शरीफ का नव रेफरेंस को मानने से इंकार इंतकामी एतसाब से मुल्क का सत्यानास हो रहा है मार्शल लौ को जाइस खरार देना बहुत बड़ा जर्म क्या इसका भी एतसाब होगा मुल्क अंधेरे में डबोने वाले एश कर रहे हैं अंधेरे दूर करने वाले नाएहल साबिक वजीर आजम की लंदन पहुंचने पर कड़ी तन्दी अब चाहे कुछ भी हो वोगा वोट के जरी उस गौड़ फादर ने जाली खान को बात समय नहीं हा रही हमने दो दफान की जमूदियत बचाई है मगर अब हम इनकी जमूदियत नहीं बचाएंगे नहीं बचाएंगे नवाज शरीफ को दो बार बचाया अब मुकाबला होगा आसिव जर्दारी सियासी जंग में शिद्दत ले आए नवाज शरीफ को गौड़ फादर और कप्तान को जाली खान का लकब दिया जिया के हवारी समझते थे बुटो की पांसी से पीपल्स पाची खत्म हो जाएगी बिलावर बुटो का भी जारे हाना अंदास लाहर हाई कोर्ट के हुकम पर जस्टिस बाकिर नजसी कमिशन की रिपोर्ट पाबलिक साने हाए मॉडल टाउन वर तरीन वाकिया करा कई राजों से परदा उठा दिया शैबास शरीफ समय दिगर अथारिटीज मासूम नहीं पाइरिंग इसके हुकम पर हुई कोई बताने को तयार नहीं सह तक जाने के लिए मुकमल इक्तियारात नहीं दिये खाए कानून की नज़र में रिपोर्ट नकाय से भरपूर गेर मौसर ना मुकमल और बे नतीजा करा वजिर आला समय किसी हकूमती शक्सियत और पुलीस को जिम्मेदार नहीं चहराया गया कारकुनों को पुलीस पर हमलों के लिए किसने उक्साया राना सनाउला की प्रेस कौन थी कंटेनर से यार कर लें ताहिर उल्खादरी की कारकुनों को हिदायत पंचाब हुकूमत के जिम्मेदार इस्तीफा दें हुगूमती गिरिफ कमजोर हो गई नवास शरीफ और शहबाद शरीफ जेल जाएंगे सरबरावामी तहरीक बरस पड़े बलोसिस्तान में साइबेरिया की ठचरती अवाओ का राज हर शेय जम गई पारा मन्फी दस रिकॉर्ड किया गया पानी जम गया असराद शेयरे काय तक पहुंच कए शेयरियों ने गरम कप्रे निकाली अब तैयारी करके आए हैं जिस पर वजीर अलासित मुराद अली शाह ने कहा कि अल्ला खैर करेगा तो इस तरह से एक हलके फुलके मूड में उन्होंने ये बात कई उसके बाद वो अंदर चले गए और उसके बाद अब सक्त सवालों का सामना उन्हें करना पड़ रहा है आहां मुकदमा है इससे मुतलिक आपको अपड़ेट करते रहेंगे आगे बढ़ते हैं को और आहम खबर शामिल करते हैं तसाब अदालत में अलजीजिया स्टील मिल रेफरिंस की समात हुई है इस तगासा के गवा मलिक तैयब ने बयान रिकॉर्ड करा दिया है नवाज शरीफ के बैंक अकाउंट्स की ट्रांजिक्शन का मजीद रिकॉर्ड भी जमा कराया गया नवाज शरीफ को हाजरी से एक हफ़ते का इस्तस्ना हासल है वो इस वक्त लंडन में मौझूद है और केस की अलबता समात हो रही है अदासाब अदालत के जजज मुहमद बशीर इस वक्त समात कर रहे हैं और गवाज जो हैं वो अपने बयान कलम बंग करा रहे हैं साबिक वजिर आजम नवाज शरीफ लंडन पहुंचे और कड़ी तनकीत की कहत कहते हैं कि इंतकामी एतसाब से मुलक का सत्या नास हो रहा है मार्शल लौ को जाइस करार देना बहुत बड़ा जर्म है क्या इसका भी एतसाब होगा उन्होंने मजीद कहा कि नव रेफरेंसिस को कते नहीं मानता मुलक में धर्नों का ब्रवाज बन गया है साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने लंदन पहुंसते ही एक बार फिर अपने खिलाफ नव रेफरेंसिस को खूब हद्वे तनकीद बनाया उनका कहना था कि इंतकामी एतसाब से मुलक का सत्या नास हो रहा है मार्शल लाउ को जाईस करार देना बहुत बड़ा जुर्म है क्या इसका भी एतसाब होगा असद्वार जब से लिए अट इसलिए अपना बनाई जाती हैं कि वह पटीमाइस प्रमी fist करें अपना एक अपमा मार्शलाओं को के माशलाहं को वह अपनन जो है हो उसको कोई भानुनी शकल दे कोई क माशला है जो मासर लाumा पर अपना जाइस करार दिया जा सकता है देकिने इनुने जाइस करार दिया ये एक बहुत बड़ा जुरुम है और इसका भी एक हिसाब होगा भई मापको बतार हो नमाज शरीफ का कहना था कि मुल्क में अब धरनों का रिवाज हो गया है मुल्क को अंधेरे में डबोने वाले एश कर रहे हैं जबके अंधेरे दूर करने वालों को नाहल करार दे दिया जाता है जो मुल्क में अंधेरे पैदा करते हैं वो तो इस वक्त आश कर रहे हैं और जो पाकिस्तान के अंधेरे दूर करके साबिक वजीर आजम ने कहा कि सतर साथ से जमहुरियत के साथ घिनोना मजाक हो रहा है सिर्फ वजीर आजम को ही क्यों बकड़ा जाता है उनका कहना था कि सानिह है मौडल टाउन के बाद तमाम कमिशन की रिपोर्ट सामने आनी चाहिए बीस क्रोड अवाम उसको मुन्तखिब करते हैं कि ये लोग इल्ला करके पढ़ जाएं प्राइमस्टर को और उसको अपना जो है वो जेल में डाल दें या फांसी दे दें या मुल्क बदर कर दें ये क्या तरही का है ये बड़ा बहुत गनावना मजाक हो रहा है नवाज शरीफ ने कहा कि मुल्क से देश्टगर्दी का खातिमा किया लेकिन अब ये फिर सर उठाना शुरू हो गई है उदर आसिफ ली जर्दारी ने सियासी जंग का तबल बजा दिया पीबल्स पार्टी की गोल्डन जूबली के जलसे में सियासी लड़ाई का ऐलान कर दिया कहते हैं नवाज शरीफ और इमरान खान का मुकाबला करके अपनी जम्हुरियत लाएंगे इसलामबाद से देखिए शाकिर सुलंगी के रिपोर्ट नवाज शरीफ हकूमत को दो बार बचाया अब मुकाबला होगा आसिफ अली जर्दारी ने जम्हुरियत के लिए सियासी लड़ाई का ऐलान कर दिया मुस्लिम लीग नून के मैंडेट को जाली करार दिया उस गाड़ फादर ने पाकिस्तान को कंगाल कर दिया और वो भी एक जाली मैंडेट पे है मगर जम्हुरियत की खातर हम ने दी हमने दो दफाएं की जम्हुरियत बचाई है पीपल्स पार्टी के शिरीक चेर्मेन ने इमरान खान को भी आड़े हाथो लिया उनका कहना था कि जाली खान अवाम को कुछ नहीं दे सकता आसी वली जर्दारी ने कहा कि मुशर्फ का कोई फ्यूचर नहीं मुल्क में जो कुछ भी होगा वोट के जरीए होगा पीपल्स पार्टी वर्कर्स की वज़ा से है अवाम नहीं तो फिर कुर्सी भी नहीं रिपोर्टिंग और कैमरा टीम के हमरा शाकिर सुलंगी दुनिया नियूस इसलामबाद देने वाली सर्दी है कलात में दरजा हरारत मनफी बारा जबकि कोईटा में मनफी दस रेकॉर्ड किया गया है शदीद सर्दी से मामूलात जिंदीगी मुतासर हो गए लोग घरों में महसूर होकर रहे गए है गैस बंद होने के वज़ा से शेहरियों की मुश्किलात में इजाफ़ा होता नजर आ रहा है आपको उप्टेट कर रहे हैं बलोचिस्तान से जहां साइबेरिया की ठीटर्टी हमाउने का राज है हर शेय जम गई है कोईटा, कलात और जहारत में खून जमा देने वाली सर्दी है कलात में दरज़ा हरारत मनफी 12 सबकर कोईटा में मनफी 10 रिकॉर्ड गया गया गैस भी बंद है जिसकी वज़ा से शेहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है शदीद सर्दी से मामूलाते जिंदीगी मुतासिर हो गए और लोग घरों में मेस्थूर होकर रह गए है दूसरी जानब कराची में भी थंडी हवाओं के जेरे है सर्द हवाएं चलने से थंड में इजाफा हो गया है शेहर में दरज़ा हरारत 14 हवा में नमी का तनासुब 30 फीसद रिकॉर्ड किया गया शेहरियों ने गरम कपड़े निकाल लिए है और आम तोर पर देखा गया है कि पाकिस्तानी माएं अपने बच्चों को धूप से बचा कर रखती है शायद वो नहीं जानती कि सूरज की शुआएं बच्चों की नशनमा के लिए बहुत जरूरी है धूप में ना खेलने से बच्चे बीमार भी हो सकते हैं इसलामबाद से देखिए फाजी आली की रिपोर्ट कर्मी हो या सरदी फूल बच्चों के फलने फूलने को हैं जरूरी सुनहेरी किरने सूरज की रूप में दोस्तों का संग चेहरों पर हसी और खुशी माई अपने बच्चों को सूरज की शौँ से रखती हैं चुपाए कि कहीं उनका गोरा रंग मेला ना पड़ जाए लेकिन चनाब सूरज की ये रोश्नी और तपिश बड़े काम की है जरूरी ये है कि अगर वो चमडे को डारेक्ट लगें तो वो इन एक्टिव फॉर्म ओफ वाइटिमिन डी को एक्टिव फॉर्म ओफ वाइटिमिन डी में कनवर्ट करती हैं वाइटमिन डी जो है ये बहुत जरूरी होता है बच्चों की हड़ियों के बढ़ने के लिए इंफेक्शन से बचाता है, लॉंग रन में कैंसल से बचाता है, डिप्रेशन में बढ़े होते हैं, बलूगत आती है तो हर्मोनल इंबालंस बलकि इसमें तो अम्यून कुवत मदाफियत जिसे कहते हैं, इम्यून सिस्टम जो है, उसको भी बेतर करता है, तो आप इंफेक्शन से भी बहुत सारा बच सकते हैं तिबी माहिरीन कहते हैं कि सूरज से दूर रहने वाले बच्चे बहुत सी बिमारियों में मुब्तला हो सकते हैं सर्दी की धूप हो या कर्मी की, बच्चों के लिए लाजिम है सूरे से दोस्ती धूप के ही रंग जुलसा ना दे, माओं को यही फिकर लगी रहती है लेकिन तिबी माहिरीन कहते हैं कि बच्चों को चंद खिंटे धूप में जरूर बिठाएं, यही उनकी रशनों मा के लिए बहतर है कैमरमें चाहिन कर्देजी के साथ, पॉस्टिय अली, दुनिया न्यूज, इसलाम बार बच्चों का रंग काला होने के डर से माए बच्चों को धूप से दूर रखती है लेकिन बच्चों के नुशन हमा के लिए सूरज की किरने बहुत जरूरी है बच्चों के लिए सूरज की किरनों की इफादियत के बारे में बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझू थोडियो में माहिर अत्पाल डॉक्टर हुमा डॉक्टर हुमा से जान लेते हैं डॉक्टर बताईएगा धूप क्यों जरूरी है बच्चे से दूप में रखना चाहिए लेकिन यह है कि इतने सारे कपड़े जो हम पेना देते हैं उस पे दूप का कोई असर नहीं होता जो हमारी international studies हैं उनके accordingly तो यह है कि आपको दूप में बच्चे अगर रखने हैं तो गर्मियों में 15 to 30 मिनेट सेंट सर्दियों में approximately 1 hour तक और जिन अलाकों में दूप नहीं निकलती है उनमें यह होता है कि उनमें हमें फिर ओरल या कोई food supplements देने पड़ते हैं नहीं दूप में ऐसा क्या है जो जरूरी है body के लिए झाल